आज का वचन सुनने के लिए तैयार हैं सब लोग? आज का वचन बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है आज का वचन। कल तक मैं एक और वचन तैयार कर रहा था और लगभग मैंने वो तैयार कर लिया था, लेकिन कल शाम को जब मैं बैठा मनन करने लगा वचनों को, तो परमेश्वर ने प्रकाशन दिया इस वचन के लिए। और मैं आपको सच बताऊं, इस प्रकाशन को देखने के बाद मैं इतना आनंदित हो गया, क्योंकि ये वचन मैं विश्वास करता हूं आपका जीवन बदल जाएगा, आपका अंदरूनी मनुष्यत्व मजबूत होगा। Praise the Lord. देखिए, हम प्रभु के घर में क्यों आते हैं? पिता से मिलने के लिए इस कलीसिया में क्यों आते हैं? ताकि हमारा अंदरूनी मनुष्यत्व मजबूत हो। कोई भी परीक्षा, कोई भी सताव हमें हमारे अंदरूनी मनुष्यत्व को हिला ना सके। Praise the Lord. क्यों परमेश्वर ने कलीसिया बनाया है? ताकि हम उस कलीसिया में प्रभु को जाने, प्रभु की योजनाओं को जाने, प्रभु के अनुग्रह को जाने, प्रभु के प्रेम को जाने, प्रभु की चेतावनियों को जाने और परमेश्वर के प्रोमिसेस को जाने। क्योंकि जो वो कहता है वो होता है, उसने जो कहा है वो होगा। असंभव को संभव करने वाला परमेश्वर है। आकाश और पृथ्वी टल सकते हैं, लेकिन उसके मुख से निकला हुआ वचन कभी नहीं टल सकता। एक एक बिंदु पूरा होगा। अगर हम विश्वास करते हैं और अगर Bible कहती है कि उसके मुख से निकला हुआ एक एक बिंदु पूरा होगा, एक एक मात्रा पूरी होगी, एक एक वचन पूरा होगा, तो आप ये सोचिए कि हमें इन वचनों को कितनी ईमानदारी से लेना है। इन वचनों को हमें कितनी ईमानदारी से लेना है, अपने बच्चों को सिखाना है। मैं आपको सच कह रहा हूं मेरे भाई, मेरी बहन, अगर आपके बच्चों में चरित्र नहीं है तो कुछ भी नहीं है। आप सब चाहते हैं मां बाप कि मेरा बच्चा बड़ा बने, आई ए एस ऑफिसर बने, इंजीनियर बने, डॉक्टर बने, मेरी बेटी आगे बढ़े, बहुत अच्छी बात है। लेकिन एक बात बता दूं, अगर आपके बच्चों के अंदर यीशु नहीं है, अगर आपके अंदर यीशु का स्वभाव नहीं है आपके बच्चों के अंदर, अगर आपके अंदर परमेश्वर का डर नहीं है, आपके बच्चे कुछ भी बन जाएं, कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। लेकिन अगर आपके बच्चों के अंदर परमेश्वर का डर है, उसका जीवन है, उसका प्रेम है। आपका बच्चा कभी भी हारेगा नहीं। हो सकता है वो इंजीनियर ना बने, हो सकता है वो डॉक्टर ना बने, हो सकता है, लेकिन मैं आपको बता रहा हूं, अगर उसके अंदर Bible है वो जिंदगी में हार नहीं सकता है। आप नहीं जानते मैं आपको क्या कह रहा हूं। अगर आपके अंदर Bible है आप कभी भी असफल नहीं होंगे, कभी भी। चाहे आपने पढ़ाई कम की हो, चाहे आपके पास पैसा नहीं हो, लेकिन अगर आपके अंदर Bible है और अगर अगर आप Bible के अनुसार चल रहे हैं तो आप ये लिख लीजिए, जान लीजिए कि सफलता हमेशा आपके साथ चलेगी। हमको सफलता के पीछे नहीं भागना है। आपको पता है Bible कहती है कि रोटी, कपड़ा और पानी के लिए प्रार्थना मत करो। पता है आपको? परमेश्वर कहता है रोटी कपड़े के लिए प्रार्थना मत करो, रोटी कपड़े के लिए चिंता मत करो, तो मेरी धार्मिकता के अनुसार चलो, ये सारी चीजें तुम्हें पीछे मिल जाएंगी, तुम्हारे पीछे आएंगी, कि तुम्हारे पीछे आएंगी। लेकिन हम मांगते रोटी हैं, हम मांगते कपड़ा है। आज मैं आपको बताऊंगा आपको क्या मांगना चाहिए, आपको मांगना क्या चाहिए। आप गलत मांगते हैं। आपकी सफलता आपका पैसा नहीं होना चाहिए। आपकी सफलता का चिन्ह आपकी गाड़ी नहीं होनी चाहिए कि मेरे पास गाड़ी है तो मैं सफल हूं, आज मेरे पास गाड़ी नहीं तो मैं असफल हूं। नहीं, अगर मेरे पास यीशु का ज्ञान है, अगर मेरे अंदर, मेरे बच्चों के अंदर यीशु मसीह का ज्ञान है, बहुत है, बहुत है। चाहे कुछ भी हो जाए, हमारे अंदर यीशु दिखना चाहिए। अगर मेरे अंदर यीशु नहीं है तो कुछ भी नहीं है। ये दौलत, ये पैसा, ये गाड़ी, ये बंगला, कुछ कीमत नहीं है अगर यीशु नहीं है। हालेलुया। आज मैं आपको दो लोगों से मिलवाऊंगा, दो व्यक्तियों से मिलवाऊंगा, जिसमें आपको मैं बताऊंगा कि किस तरीके से हमें प्रभु के चरणों में आना है, किस तरीके से रहना है और क्या मांगना है और कैसे मांगना है। ये तीन चीजें मैं आज आपको बताने वाला हूं। किस तरीके से आना है, किस तरीके से रहना है, टिकना है और क्या मांगना है। ये तीन चीजें आपके लिए आज बहुत महत्वपूर्ण है। हालेलुया। इसलिए पहला वचन मैं पढ़ूंगा, बाकी हमारी बच्चे पढ़ेंगे। हालेलुया। मत्ती आठ एक से पढ़ूंगा मैं, मत्ती आठ एक से तेरह के बीच में पढ़ूंगा। यहां दो हैं, एक कोढ़ी है और एक सूबेदार है। उसके दृष्टांत के बारे में हम थोड़ा सा जानेंगे। पहले मैं वचन पढ़ लेता हूं, उसके बाद हम इस पर डिस्कस करूंगा एक एक वचन के साथ। हालेलुया। आठवां वचन, मत्ती आठ, Matthew eight one to thirteen. Hallelujah. पहला वचन, जब वो पर्वत पर से उतरा तो एक विशाल जनसमूह उसके पीछे चल पड़ा, और देखो एक कोढ़ी उसके पास आया और दंडवत करके उससे कहने लगा, हे प्रभु, यदि तू चाहे तो मुझे शुद्ध कर सकता है। यीशु ने हाथ बढ़ाकर उसे छुआ और कहा, मैं चाहता हूं तो तू शुद्ध हो जा। और वो कोढ़ से तुरंत शुद्ध हो गया। और यीशु ने उससे कहा, देख, किसी से ना कहना, परंतु जाकर अपने आप को याजकों को याजक को दिखा और मूसा के द्वारा निर्धारित भेंट चढ़ा कि उन पर साक्षी हो। ये एक चैप्टर खत्म हो गया। दूसरा, सूबेदार का विश्वास। और जब उसने कफरनहूम में प्रवेश किया तो एक सूबेदार उसके पास आया और विनती करके कहने लगा कि हे प्रभु, मेरा सेवक लकवे का मारा हुआ घर में पड़ा हुआ है, अत्यंत पीड़ा से में तड़प रहा है। उसने उससे कहा कि मैं आकर उसके उसे चंगा करूंगा। परंतु सूबेदार ने उत्तर दिया, हे प्रभु, मैं इस योग्य नहीं कि तू मेरी छत तले आए, परंतु केवल वचन कह दे और मेरा सेवक चंगा हो जाएगा। क्योंकि मैं भी शासन के अधीन हूं और मेरे अधीन सिपाही हैं। जब मैं एक से कहता हूं जा तो वो जाता है, और दूसरे से कहता हूं आ तो वो आता है, और जब अपने दास से कहता हूं ये कर तो वो करता है। जब यीशु ने ये सुना तो अचंभा किया और अपने पीछे आने वालों से कहा कि मैं तुमसे सच कहता हूं, मैंने इज़राइल के किसी व्यक्ति में में भी ऐसा बड़ा विश्वास नहीं पाया। मैं तुमसे कहता हूं कि पूर्व और पश्चिम से बहुत से लोग आकर इब्राहिम, इसहाक और याकूब के साथ स्वर्ग के राज्य के में भोजन करने बैठेंगे, परंतु राज्य के संतान बाहर अंधकार में फेंक दिए जाएंगे और वहां रोना और दांत पीसना होगा। और यीशु मसीह ने सूबेदार से कहा, जा, तेरे विश्वास के अनुसार ही तेरे लिए हो। और सेवक उसी तरह उसी क्षण चंगा हो गया। हालेलुया, आमीन। आइए हम इस वचन के लिए प्रार्थना करते हैं। पिता परमेश्वर, मैं धन्यवाद देता हूं आज के वचनों के लिए। परमेश्वर, आप महान है। परमेश्वर, ये वचन का जो प्रकाशन आपने मुझे दिया है, मैं धन्यवाद देता हूं परमेश्वर, और प्रार्थना करता हूं कि उस वचन को, उस प्रकाशन को मैं अच्छी तरीके से अपने भाई बहनों तक पहुंचा सकूं। परमेश्वर, इनके दिलों को खोलिए, इनकी बुद्धि को खोलिए, ताकि ये वचन, ये प्रकाशन परमेश्वर उनके जीवन में काम करे और फल लेकर आए और फलवंत हो जाए। परमेश्वर, इस पूरी कलीसिया को आपके चरणों में रखता हूं। जो जो देख Youtube के जरिए सुन रहे हैं उनको भी आशीष मिले परमेश्वर, और आपकी कृपा दृष्टि उनके जीवन में काम करे। प्रार्थना आपने सुनी, कबूल की। आमीन, आमीन, आमीन।
यहां पर एक कोढ़ी के बारे में और सूबेदार के बारे में बताया गया। हम पहले कोढ़ी की बात करते हैं। दो हज़ार साल पहले कोढ़ी की कोढ़ियों की स्थिति बहुत बुरी थी। जिसको कोढ़ हो जाता था उसको अपने शहर की सीमा से, गांव की सीमा से बाहर निकाल दिया जाता था। हालेलुया। वो एक काला कंबल पहनता था जिसको कोढ़ होता था, और अगर कोई उसके करीब से जाता था तो वो खुद चिल्लाता था कोढ़ कोढ़ कोढ़, ताकि जो सामने वाला है उसको पता लग जाए कि वो कोढ़ है, उसको कोढ़ी है, और वो उससे दूर हो जाए। उसके माँ, उसके बच्चों को, उसके परिवार वालों को भी बिल्कुल भी उनको इजाजत नहीं थी कि वो उसके पास जाएं, उसे खाना खिलाएं। खाना भी उसे दूर से फेंक के दिया जाता था। जब से कोढ़ उसे हुआ था तब से उसका दिल टूट गया था, वो उस प्रेम को नहीं पा रहा था। एक आदमी को क्या चाहिए? प्रेम। आपके रिश्तों में आप क्या ढूंढते हैं? प्रेम। पति पत्नी से प्रेम करे, पत्नी पत्नी से प्रेम करे, माँ बाप बच्चों से प्रेम प्रेम करे, बच्चे माँ बाप से प्रेम करें, पड़ोसी एक दूसरे से प्रेम करें। क्या चाहिए? यही तो चाहिए। यही तो पहली आज्ञा है। दूसरी आज्ञा कि हम एक दूसरे से प्रेम करें। Praise the Lord. तो अल्टीमेटली वो जो कोढ़ी था उसको प्रेम नहीं मिल रहा था। ये कोढ़ जो था उसको एक नफरत दे रहा था, एक ऐसा एहसास दे रहा था कि मुझे कोई नहीं चाहता है। हालेलुया। कई बार कई लोगों के संग ऐसा होता है। इसको तो कोढ़ था तो लोगों ने इसको छोड़ दिया था। कई बार होता है कि जब आपकी नौकरी नहीं होती है, कई बार होता है कि आपका धंधा खत्म हो जाता है, तो आपके अपने आप से दूर हो जाते हैं। आप किसी को फोन करते हैं, फोन नहीं उठाते हैं आपका, और उठाएंगे भी तो अपनी तकलीफें बताना शुरू कर देंगे कि कहीं आप पैसा ना मांग लें। हालेलुया। लोग आपको बताते हैं कि नहीं नहीं भैया, आप कौन हैं, अभी आपके पास पैसा नहीं है, अभी आप अकेले हैं। Praise the Lord. और ऐसे में इंसान दुखी हो जाता है, ऐसे में इंसान का दिल टूट जाता है कि मेरा कोई नहीं है, आज मेरे पास पैसा नहीं है, आज मेरे पास नौकरी नहीं है, तो आज मेरा कोई नहीं है। क्या मेरा होने के लिए नौकरी जरूरत है? कि मुझे मेरा मुझे अगर प्यार मिले, मुझे मेरे पास पैसा होना जरूरी है? लेकिन यीशु ऐसा नहीं कहता है। हालेलुया। यीशु कहता है कि जब कोई भी तुझे ना पहचाने, कोई भी तुझे दुत्कारे, मेरे भाई मेरी बहन, मेरे पास आ, मैं तुझे गले लगाऊंगा। और हम सबका मेरे ख्याल यही हाल था। जब हम प्रभु में नहीं थे, हम दुत्कारे हुए थे, हम असहाय थे, हम व्याकुल थे, हम तड़प रहे थे। किसी ऐसे प्यार के लिए हम तड़प रहे थे जो सच्चा है, कोई ऐसा सहारा जो सच्चा है, हम उसके लिए तड़प रहे थे। Praise the Lord. और हमें यीशु मिला और हमने यीशु के प्रेम को देखा कि उसका प्रेम बिना स्वार्थ के, उसका प्रेम अद्भुत है। Hallelujah, praise the Lord. यही चीज कोढ़ी ने भी देखी। इस कोढ़ी को कहीं प्यार नहीं मिला, अपने परिवार से प्यार नहीं मिला, अपने दोस्तों से प्यार नहीं मिला, क्योंकि वो कोढ़ था उसे। लेकिन जब वो यीशु मसीह का सरमन सुन रहा था, वचन सुन रहा था, तो उसने यीशु के अंदर प्यार देखा। हालेलुया। उसने ये पाया कि नहीं, यीशु शरीर को नहीं देखता है, यीशु मन को देखता है। आमीन। मैं आपको सच कह रहा हूं, आप शरीर से कितने ही उन्नत क्यों ना हो, आप शरीर से चाहे कितने भी खूबसूरत क्यों ना हो, अगर आपका मन खूबसूरत नहीं है ना, तो परमेश्वर आपके साथ नहीं है। अपने मन की खूबसूरती को बढ़ाइए, उस मन में प्रेम लेकर आइए, नफरत नहीं, नफरत नहीं। हमारे अंदर अगर नफरत है, हम प्रभु को खो देंगे। कभी भी किसी के लिए भी जरा सी भी नफरत हमें नहीं आनी है, कोई भी हो, कोई भी हो। अगर आपके अंदर किसी के लिए भी जरा सी भी नफरत आएगी, मैं सच कह रहा हूं, वो नफरत आपके घर में काम करेगी। अगर आप किसी का न्याय करेंगे, आपके घर में न्याय होगा, आपके घर में व्याकुलता होगी, आपके घर में टेंशन होंगी। करके देख लीजिए आप, आपके घर में बीमारी आ जाएगी। न्याय करना हमारा काम नहीं है, दोष लगाना हमारा काम नहीं है, प्रभु का है। किसी के दुख में मजा लेना हमारा काम नहीं है। हमारे अंदर यीशु का स्वभाव होना चाहिए। बिना देखे किस पर दोष लगाना पाप है। Praise the Lord. हमारी अपनी शुद्धता को हमें बना के रखना है। अगर हमारे अंदर प्रेम नहीं है मेरे भाई, कुछ भी नहीं है। Bible कहती है कि कोई अगर तुम्हें बेगार में एक किलोमीटर चलाए तो उसके संग दो किलोमीटर चलो। बेगार में उसको कोई काम नहीं है, वो आप, आपका कुछ लगता भी नहीं है, उससे आपको कोई फायदा भी होने वाला नहीं है, लेकिन अगर वो आपको बेगार में एक किलोमीटर चला रहा है तो आप खुशी खुशी दो किलोमीटर जाइए। ये है हमारा स्वभाव, ये है हमारी डिग्री। लेकिन हम पहली क्लास में ही हैं, अभी तक फर्स्ट क्लास में ही जी रहे हैं हम, अभी तक फर्स्ट क्लास में ही हम बढ़ते नहीं हैं। हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे बढ़ें, दूसरी दूसरी क्लास में आए, अस्सी परसेंट लाए, नब्बे परसेंट लाए हमारे बच्चे, लेकिन हम वहीं के वहीं हैं, हमारी सोच वहीं की वहीं है। हम अपनी क्लास में नहीं बढ़ रहे, हम मसीह की क्लास में नहीं बढ़ रहे, हम वचन की क्लास में नहीं बढ़ रहे, क्योंकि वचन हमारे अंदर काम नहीं कर रहा है, हम वहीं के वहीं हैं। हालेलुया। नहीं मेरे भाई मेरी बहन, हमें परमेश्वर के स्वभाव में आगे बढ़ना है। हमें रोज अपने आप को जांचना है, प्रेज़ the Lord, कि मैं कहां हूं, हमें किसी के दुख में सुखी नहीं होना है, गलत है। Praise the Lord, hallelujah. किसी की गलत बातें, कभी कभी आप अपने पड़ोसी की लड़ाई चल रही है और आप उसकी लड़ाई सुन रहे हैं, पाप है। उसके लिए प्रार्थना करिए, प्रार्थना करिए कि इस घर में लड़ाई चल रही है, प्रभु दया करिए, उन्हें बुद्धि दे, लड़ाई की दुष्टात्मा को निकालिए, उसमें से निकालिए, उस घर से लड़ाई की दुष्टात्मा निकल जाए, कलह की दुष्टात्मा निकल जाए, उन दोनों पति पत्नियों में प्रेम आए। ये हमारा काम है। हमारा काम ये नहीं, अच्छा उसने मारा झापड़, अरे उसने भी मारा, अरे वाह, अरे नहीं, ये हमारा काम नहीं है। इससे क्या हो रहा है पता है? आप अपने मन को अशुद्ध कर रहे हैं, आप अपने मन को अशुद्ध कर रहे हैं। नीति वचन चार का तेईस क्या कहता है? अपने मन की चौकसी करो, अपने मन की चौकसी करो। अगर तुम अपने मन की चौकसी करो, कैसे करोगे चौकसी? फिजूल की बातों को अपने अंदर मत आने दो। कोई गलत बात बोल रहा है, मत आने दो। पीजी अंकल ने मुझे एक बहुत अच्छी बात कही थी, कहता पहले भी हमारा यह था कि हम दूसरे पास्टर्स की बुराई सुनते थे, लेकिन इक्यानवे में मैंने एक लिया, अपने घर में स्लोगन लगा दिया कि जो यहां नहीं है हम उसकी बुराई नहीं करेंगे। जो यहां पर नहीं है, होता क्या, बुराई किसकी होती है? जो नहीं होता है, आपके सामने जो नहीं होता है उसकी बुराई करो। अरे वो तो ऐसा है, उसका बेटा तो ऐसा है, उसकी बेटी तो ऐसी है, उसकी बहू तो ऐसी है। उन्होंने अपने घर में लगा दिया स्लोगन कि जो यहां नहीं है हम उसकी बुराई नहीं करेंगे। आमीन। गलत बात है। इससे क्या हो रहा है? हमारा मन दूषित हो रहा है, हमारा मन दूषित हो रहा है। उसमें लिखा हुआ है अपने मन की चौकसी करो। Praise the Lord. तो यहां पर जो कोढ़ी है उसका मन अशुद्ध हो गया था, और क्या कहता है कि जब वो पर्वत पर से उतरा तो विशाल जनसमूह उसके पीछे चल पड़ा, और देखो एक कोढ़ी उसके पास आया। बहुत मुश्किल हो, होता है कि शैतान हमको यीशु के पास आने दे। हम कभी कभी चर्च तो आ जाते हैं, लेकिन जरूरी नहीं कि हम यीशु के पास ही आए। हम सुनते हैं कि चर्च में यार चंगाई मिलती है, ये सुन के आ गए। हम सुनते हैं कि चर्च में आने से हमें नौकरी मिल गई थी, हमारी नौकरी मिल गई, हमारे पैसे, हमारे कर्जों से हम मुक्त हो गए।
उसके पास आए। बहुत मुश्किल होता है। अगर आप उसके पास आए हैं तो धन्यवाद दीजिए कि परमेश्वर ने आपको पुकारा है, परमेश्वर ने आपको खींच के निकाला है। आपको पता है आप कौन थे? आपका भजन संहिता चालीस का दो पढ़िए। आप क्या थे? परमेश्वर ने आपको खींच के निकाला है। हालेलुया। चालीस का दो पढ़िए।
उसने मुझे सत्यानाश के गड्ढे और दलदल के कीच में से उबारा है।
उसने मुझे सत्यानाश के गड्ढे और दलदल की कीचड़ में से उभारा है। बोलिए, उसने मुझे सत्यानाश के गड्ढे से और दलदल की कीचड़ में से निकाला है। ये पास कभी मत भूलिए, कभी मत भूलिए कि आप कहां थे। आपको उसने अपने पास बुलाया है। Praise the Lord. तो कोढ़ी की कोढ़ी ने पहला कदम क्या बढ़ाया? कि उसके पास आया। हालेलुया। आज मैं आपको बताऊंगा आपको उसके पास कैसे रहना है, कैसे मांगना है, कैसे उसका होना है। हम मांगने में जल्दबाजी करते हैं, हम उसके उसको समझने में जल्दबाजी करते हैं, तभी हमारी मांग पूरी नहीं होती, तभी हम सही मांग नहीं पाते, क्योंकि हम उसको समझते ही नहीं। Hallelujah, praise the Lord. उसने उसके पास आया, कोढ़ी उसके पास आया और क्या किया? और दंडवत करके, दंडवत किया यानी कि समर्पित किया। उसने क्या किया? अपने आप को समर्पित। आप कलीसिया में आके उसको समर्पित करते हैं अपने आप को? नहीं करते हैं। समर्पण का मतलब समझते हैं? पूरे मन से, बुद्धि, आत्मा से उसका हो जाना। किसी का हो जाने का मतलब समझते हैं आप? किसी के हो जाने का मतलब पता क्या है? हम अपने मन से कुछ नहीं कर सकते। अभी हमें जो कुछ भी करना है उसके मन से करना है, क्योंकि मैं उसका हो गया हूं, मैं यीशु का हो गया हूं। अभी मुझे कुछ भी जीवन जीना है तो मुझे यीशु के मुताबिक जीना है। आमीन। मुझे अपने मुताबिक नहीं जीना है। यह है उसका हो जाना, यही है दंडवत करना, समर्पित करना। यिर्मयाह उनतीस का तेरह पढ़िए बेटा, यिर्मयाह उनतीस का तेरह।
तुम मुझे ढूंढोगे भी और पाओगे भी, क्योंकि तुम मुझे संपूर्ण हृदय से ढूंढोगे। हेलो, पढ़िए।
तुम मुझे ढूंढोगे और पाओगे भी, क्योंकि तुम अपने संपूर्ण मन से मेरे पास आओगे।
आमीन। कब ढूंढोगे तुम? कब उसे पाओगे? जब संपूर्ण हृदय से उसके पास आओगे। कोढ़ी ने क्या किया? उसके पास आया। आमीन। संपूर्ण हृदय से तुम मुझे ढूंढोगे। कब ढूंढोगे? जब तुम्हें पता लग जाएगा कि मैं कौन हूं, जब तुम समझ जाओगे कि मैं कौन हूं। इसलिए यीशु मसीह ने चेलों से पूछा था कि ये सब लोग क्या कहते कि तुम कौन हो, मैं कौन हूं? इसे चेलों ने कहा कि कोई कहता है यूहन्ना बपतिस्मा वाला, कोई कहता है यिर्मयाह नबी, कोई कहता है एलिया, तुम क्या कहते हो मैं कौन हूं? पतरस ने कहा तू परमेश्वर का अभिषिक्त है। आमीन। हमें जानना चाहिए वो कौन है। हम जब चर्च आए उससे पहले हम जाने कि वो कौन है। हम उसके करीब आए, हम जाने कि वो कौन है। हम मांगने से पहले हम जाने कि वो कौन है। हम किससे मांग रहे हैं। वो बहरा नहीं है, उसके हाथ छोटे नहीं है। हम किससे मांग रहे हैं? ब्रह्मांड का रचयिता है वो। Praise the Lord, hallelujah. आप उससे नहीं लड़ सकते। किस चीज का घमंड है आपको? पैसे का, बंगले का, किस चीज का घमंड है? बुद्धि का? आप एक पल उसके सामने खड़े नहीं रह सकते। एक पल। अगर वो सूरज को बोल दे कि दस डिग्री और बढ़ाओ, खत्म, टिक पाएंगे आप? आप दोपहर को बारह बजे सूरज को देखिए, टिक पाएंगे दोपहर में? और सूरज की रोशनी वो दस डिग्री बढ़ा दे, रुक पाएंगे आप? आपका पैसा रोक पाएगा? आपकी बुद्धि रोक पाएगी? आपका बंगला रोक पाएगा? खत्म हो जाएंगे आप। आप जानते कौन है वो? आप किसको अवॉइड कर रहे हैं? आप किसको अवॉइड कर रहे हैं? कौन है वो जानते हैं आप? किसके चरणों में उसने आपको अपने चरणों में ले लिया? यह बहुत बड़ी कृपा है। आमीन। और अगर उसने आपको ले लिया है तो उसकी कीमत को समझिए।
न्याय मत करिए दूसरों का, दीन रहिए, अधीन रहिए। उसने आप पर कृपा की है, आपने कृपा नहीं की है। इसलिए वो कोढ़ी उसके पास आया और दंडवत किया, समर्पित किया पूरे मन से। हालेलुया। आप जानते हैं, जब उसे आप जानेंगे, भजन संहिता चौंतीस का पांच निकालिए, साम थर्टी फोर का फाइव। वो कौन है जानते हैं आप? ये जानना बहुत जरूरी है। हालेलुया। साम चौंतीस का पांच,
जिन्होंने उसकी ओर दृष्टि की
जिन्होंने उसकी ओर दृष्टि की
उन्होंने ज्योति पाई,
उन्होंने ज्योति पाई। आमीन। अगर उसकी ज्योति आपके अंदर है ना, तो आपका अंधकार दूर हो गया है, आप अंधकार में नहीं रह सकते। हालेलुया। जिन्होंने उसकी ओर दृष्टि की, जो उसके पास आए, जिन्होंने उसके सामने दंडवत किया, उसने ज्योति पाई। आमीन। कौन है वो जानते हैं आप? और एक बार ज्योति पाने के बाद फिर उसका मुंह कभी काला ना रहा, कभी आप अंधकार में नहीं जाएंगे।
ना होने पाया।
यीशु वो ज्योति है। यीशु आपके घर की ट्यूबलाइट नहीं है। कुछ लोग उसे ट्यूबलाइट समझते हैं कि जलाई, काम निकला, फिर बुझा दी। He is a light, he is a light of the world. वो दुनिया की ज्योति है। आमीन। हालेलुया। उत्पत्ति एक के पंद्रह में, उत्पत्ति एक के पंद्रह में सूरज बना और चांद बना। उत्पत्ति एक के चौदह पंद्रह में सूरज और चांद बना। उससे पहले संसार में रोशनी थी। उत्पत्ति एक के पंद्रह में सूरज और चांद बनाया परमेश्वर ने, लेकिन एक के तीन में उजियारा हो। वो किसका उजियारा था? हालेलुया। आपको सूरज और चांद की जरूरत है। जो लोग सूरज और चांद को नमस्कार करते हैं, अरे वो सुबह की रोशनी के लिए है, चांद रात की रोशनी के लिए है। वो कौन है? वो कुछ कर सकता है क्या? उसको हमारे लिए रखा गया है।
लेकिन अंधकार है, लोग अंधकार में रहते हैं, सूरज को नमस्कार कर रहे हैं। आप अगर सूरज को नमस्कार कर रहे हैं तो आप परमेश्वर का निरादर कर रहे हैं, आप परमेश्वर को आदर नहीं दे रहे हैं। और अगर आप परमेश्वर को आदर नहीं दे रहे हैं तो आप अंधकार में हैं, आप अंधकार में हैं। Praise the Lord. ये जो कोढ़ था, कोढ़ी था, प्रेज़ the Lord, यीशु के करीब आया और दंडवत किया। मांगने से पहले क्या किया? समर्पित किया। आप कैसा करते हैं क्या? क्या आप परमेश्वर से प्रार्थना करने से पहले अपने आप को समर्पित करते हैं? भले ही वो आपके मन की बात को जान लेता है, भले ही वचन कहता है कि तेरे मुंह में क्या है, तेरे मुंह में जबान में आने से पहले मैं जानता हूं कि तुझे क्या चाहिए, लेकिन क्या आप मांगने से पहले समर्पित करते हैं अपने आप को? अपने सच्चे मन से समर्पित करते हैं उससे? मेरा दंडवत सिर्फ शारीरिक नहीं होना चाहिए, आत्मिक होना चाहिए। मेरा झुकना आत्मिक होना चाहिए। मुझे आत्मा से प्रसन्न करना मेरे पिता को। Praise the Lord. शरीर से नहीं, घुटने टेके आपने और आत्मा कहीं और आपकी, कोई फायदा नहीं है। उपवास कर रहे हैं लेकिन कोई फायदा नहीं, मन में कोड़न है। प्रार्थना कर रहे हैं, मन में किसी के लिए कोड़न है, कोई फायदा नहीं। मत करिए, कोई उपवास मत करिए, प्रार्थना मत, कुछ नहीं होने वाला आपका, कुछ नहीं होगा। चैलेंज करता हूं मैं आपका। यूं ही आपके घर में प्रॉब्लम्स आती रहेंगी। अगर आप चाहते हैं आपके घर में शुद्धता आए, पवित्रता आए, शांति आए, यीशु के आनंद आए। क्या देकर गया था यीशु? यूहन्ना चौंतीस का सत्ताईस कि मैं तुम्हें अपनी शांति दिए जाता हूं। देकर गया था? हाँ के ना? है आपके घर में? क्यों नहीं है? क्योंकि आप बाज नहीं आ रहे हैं, किसी के घर झांकने से बाज नहीं आ रहे हैं, किसी की बुराई करने से बाज नहीं आ रहे हैं। आप परमेश्वर के अनुसार चल कहाँ रहे हैं? वो कह रहा है मैं अपनी शांति तुम्हें दिए जाता हूं। यूहन्ना चौदह का सत्ताईस और ग्यारह का और यूहन्ना पंद्रह का ग्यारह क्या कहता है, देखिए, मैं अपना आनंद तुम्हें दिए जाता हूं। हालेलुया। मैं तुम्हें अपना आनंद दिए जाता हूं। लिखा हुआ है यूहन्ना पंद्रह का ग्यारह, पढ़िए जल्दी से पढ़िए।
मैंने ये बातें तुमसे इसलिए कही है कि मेरा आनंद तुम में बना रहे और तुम्हारा आनंद पूरा हो जाए।
हाँ, कहां है आनंद? उसकी बातों में। कहां है आनंद? उसकी आज्ञा में, उसके स्वभाव में। आपका आनंद है? आप क्या समझते हैं आनंद पैसे से आता है क्या?
कईयों के पास करोड़ों हैं लेकिन आनंद नहीं है घर में, नहीं आनंद। क्यों नहीं आनंद? क्योंकि यीशु की आज्ञा नहीं है, यीशु का वचन घर में नहीं है। कोई आधी रोटी खाता है लेकिन उसके घर में आनंद है। कोई आधी रोटी खाता है, किसी की ई एम आई चल रही है लेकिन घर में आनंद है, क्योंकि यीशु है। आप यीशु के अनुसार चलेंगे, आपका आनंद आपकी निर्धनता में भी होगा। Praise the Lord. आपके हाथ में है। वो तो आनंद देके चला गया, वो तो शांति देके चला गया। अगर आपको जरा जरा सी बात पर आप बुरा मानते हैं, कड़वाहट है, कुड़कुड़ाहट है, आपका आनंद छीन गया। किसने छीना आपका आनंद? किसने छीना आनंद आपका? आपने अपना आनंद खुद छीना है, खुद छीना है। जो काम आपको नहीं करना है वो करेंगे तो आपका आनंद छीन जाएगा। मेरा काम नहीं है, मैं किसी के मन को नहीं बदल सकता। बदल सकते हैं आप? नहीं बदल सकता। आपके हाथ में जन्म है, आपके हाथ में मृत्यु है। आप ऐलान करते हैं कि मैं अपने बच्चे को पैदा करूंगा? नहीं, हमारे हाथ में कुछ भी नहीं है। हमारा काम क्या है? प्रार्थना करना। In every aspects, in every situation. दुश्मनों के लिए भी प्रार्थना करो, ये Bible कहती है। आप अपनों के लिए प्रार्थना नहीं कर रहे हैं, आप अपनों को दोष लगा रहे हैं। अरे दुश्मनों के लिए Bible ने कहा है, हुक्म किया है, आज्ञा दी है कि दुश्मनों को प्रार्थना में रखो। मैं न्याय करूंगा, मैं लड़ूंगा, तुम अपना काम करो। लेकिन शैतान, जब हम आज्ञाओं में नहीं चलते हैं तो शैतान हमारे घरों में घुसता है और हमारा आनंद छीन लेता है। कैसे घुसता है? दरवाजे हम खोलते हैं, दरवाजे हम खोलते हैं शैतान के लिए, किसी की निंदा करके, किसी का न्याय करके, किसी को दोष लगाकर हम न्याय खोलते, हम खोलते हैं दरवाजे और शैतान आ जाता है और हमारे घर में तहस नहस कर देता है। हालेलुया। इस कोढ़ी के अंदर भी बहुत कोड़न थी, लेकिन ये प्यार का भूखा था। इसने ढूंढते ढूंढते यीशु मसीह को ढूंढा और उससे कहा, उसके करीब आया और करीब आकर उसने अपने आप को दंडवत किया, समर्पित किया।
समर्पित किया अपने मन से, आत्मा से, अपनी बुद्धि से। हम अपनी प्रार्थनाओं में अपनी बुद्धि का उपयोग ना करें कि मैं ये मांग लूं तो ये हो जाएगा, ऐसे प्रार्थना करूं तो ऐसे हो जाएगा। बहुत से मुझे फोन आते हैं, सुबह से शाम तक कई फोन आते हैं बहनों के कि मेरे पति के लिए ऐसी प्रार्थना करिए कि वो आकर मुझसे माफी मांगे। हाँ, कई आते हैं मुझे फोन, कई फोन आते हैं। वो अपने आप को नहीं सुधारते कि मेरे अंदर से घृणा निकल जाए, मेरे अंदर से निकल जाए गुस्सा, मेरे पति के लिए बदर आप प्लीज ऐसा करिए कि वो मेरी मुट्ठी में हो जाए। कई फोन आते हैं, डिक्टेट करते हैं मुझे कि ऐसी प्रार्थना करो। ऐसे ही हम परमेश्वर को डिक्टेट करते हैं। नहीं, हमें प्रार्थना में बुद्धि का काम नहीं करना है। क्या आप परमेश्वर से नहीं कहते कि मैं कुछ भी नहीं जानता हूं, मैं कुछ भी नहीं हूं, मुझे ना प्रार्थना करनी आती है, ना मैं मैं तेरे सामने बैठ भी सकता हूं, तेरे सामने मैं खड़ा भी नहीं हो सकता। जैसे वो वो चुंगी लेने वाला था, उसने कहा प्रभु मेरी नजर तेरे ऊपर से नहीं उठती, मैं नहीं, मैं तो दीन हूं, मैं तो खड़ा भी नहीं हो सकता, बस मैं एक पापी हूं, मुझे माफ कर दे। और यीशु मसीह ने कहा यह धर्मी गिना गया है। आमीन, आमीन। हमारे अंदर घमंड नहीं आना चाहिए कि हम कुछ हैं, किसी पोजीशन में हैं। नहीं, परमेश्वर अगर आपको यूज कर रहा है, दीनता के संग यूज हो जाइए। हमें यूज होना है। क्या काम कराना चाहता है परमेश्वर हमसे, हमें नहीं पता। क्या हम अपने हैं? नहीं है। Bible कहती है पहला कुरिन्थियों छह का उन्नीस कि तुम पवित्र आत्मा के मंदिर हो, पवित्र आत्मा तुम में वास करता, लेकिन तुम अपने नहीं हो। हालेलुया। जितना हम परमेश्वर के योग्य बन सके, काम कर सके, उतना हमें करना चाहिए। इब्राहिम को परमेश्वर ने लकड़ी ले जाने के लिए नहीं कहा था, आग ले जाने के लिए नहीं कहा था, चाकू ले जाने के लिए नहीं कहा था। उसने कहा था जा अपना बेटा ले और जा उसका बलिदान कर। लकड़ी उसने खुद ली, आग उसने खुद ली, चाकू उसने खुद लिया। ये होता है समर्पण, ये होता है समर्पण, ये होता है समर्पण। Praise the Lord.
मुझे किसी ने नहीं कहा कि तुम बॉलीवुड छोड़ दो। मुझे तो यहां के यहाँ के कई पास्टर्स ने कहा, अरे क्या बात कर रहे हैं आप, बॉलीवुड छोड़ रहे हैं, बॉलीवुड में आने के लिए लोग तरसते हैं। मैंने कहा मुझे प्रभु की सेवा करना है तो करिए ना, प्रभु की सेवा भी करिए और बॉलीवुड में एक्टिंग भी करिए, आप तो एक्टर हैं, आप तो हीरो रह चुके हैं। मैंने कहा नहीं भैया, मुझे प्रभु मिल गया, मैं एक बार में एक ही काम कर सकता हूं। कंफर्ट जोन से बाहर निकलिए। मैं कहां पर था? यारी रोड पर, जहां पर हीरो रहते हैं। अच्छा फ्लैट है मेरा वहां पर, कोई छोटा बुरा फ्लैट नहीं है। अगर मैं सोचता हूं आज, कल मैं बात कर रहा था अपनी पत्नी से कि अगर मैं नाला सोपारा नहीं आता तो क्या होता, अगर वहीं रहता पास्टर की मैं बात सुन लेता, क्या था हमारे पास नाला सोपारा में? कुछ भी नहीं, ना मेरे बेटे का स्कूल था ना कुछ था। मैं प्रार्थना करके आया कि प्रभु मेरे पास क्या है, रहने के लिए जगह भी नहीं है, बस मैं हूं, मैं अपने आप को आपको देता हूं, मैं अपने परिवार को आपको देता हूं। एक महीने के अंदर परमेश्वर ने मुझे यहां सेट कर दिया। दिल से समर्पित करिए, मन में कुछ, दिल में कुछ, जबान पे कुछ, नो। परमेश्वर को दोहरा चरित्र पसंद नहीं है। अपने अंदर से दोहरा चरित्र निकालिए, नो, कभी पसंद नहीं है परमेश्वर को। दोहरा दोहरे चित्त से परमेश्वर घृणा करता है, दुचित्तों से। भजन संहिता एक सौ उन्नीस में पढ़िएगा, ये वचन ढूंढ लीजिएगा, बहुत लंबा है, एक सौ छिहत्तर वचन है उसमें, उसमें ये ढूंढिएगा कि दुचित्तों से परमेश्वर घृणा करता है। दोहरा चरित्र नहीं, ईमानदारी। इस कोढ़ी में दोहरा चरित्र नहीं था। ये यीशु के करीब आया, दंडवत किया, फिर उसने मांगा। आमीन। हम पहले मांगने लगते हैं, हम पूरी तरीके से यीशु के पास नहीं आते, हम पूरी तरीके से अपने यीशु मसीह को अपना समर्पित नहीं करते, अपने आप को समर्पित नहीं करते और मांगने लगते हैं। इसलिए हम गलत चीजें मांगते हैं, इसलिए हम गलत चीजें मांगते हैं। आप दूसरे की सर्विस देख के कहते हैं प्रभु वैसी सर्विस जैसे वो कर रही है, पच्चीस तीस हजार मुझे मिल जाए, प्रभु वैसे ही। अरे नहीं, आपको मांगना ही नहीं आता। जैसे मैंने कहा, आपको परमेश्वर नहीं चाहता कि हम रोटी के लिए प्रार्थना करें, कपड़े के लिए प्रार्थना करें, परमेश्वर नहीं चाहता है। वो कहता है कि तू मेरी धार्मिकता की खोज कर, तेरा ये सब कुछ तेरे पीछे आएगा, तेरे पीछे आएगा। यस, तेरे पीछे आएगा। उसने हमें नहीं कहा कि रोटी के लिए प्रार्थना करें, हमें रोटी दो, रोटी दो, रोटी दो। हाँ, चेलों को उसने सिखाया था, यीशु मसीह ने चेलों को सिखाया था कि हमें रोज की रोटी दे, लेकिन हमें उसने क्या कहा? रोटी की चिंता मत कर, तू क्या खाएगा, तू क्या पिएगा, तू क्या पहनेगा, इसकी चिंता मत कर, मेरे राज्य की खोज कर, तो ये सारी चीजें तुझे पीछे आएंगी। Hallelujah, praise the Lord. जीता जागता सबूत हूं, मेरे पीछे आ रही हैं सारी चीजें। मैं रोटी की चिंता नहीं करता हूं, मैं बस एक बात की चिंता करता हूं कि मेरा परमेश्वर मुझसे नाराज ना हो। मैं कोई भी ऐसा काम ना करूं, ना ही मेरा बेटा, अगर मेरा बेटा गलत होता है मैं उसको उसी समय हकालता हूं, उसी में होए कमियां हैं मेरे बेटे में, और मैं प्रार्थना करता हूं, जैसे मैं आप सबके बच्चों के लिए प्रार्थना करता हूं, अपने बच्चे के लिए प्रार्थना करता हूं कि उसमें भी परिपक्वता आए, उसमें भी परमेश्वर बुद्धि दे, ज्ञान दे। और मैं विश्वास करता हूं कि देगा परमेश्वर, देगा, क्योंकि मैंने किसी के लिए बुरा नहीं किया है, मैंने किसी बच्चे के लिए गलत शिक्षा नहीं दी है, मैंने किसी भी बच्चे को आज तक किसी के बच्चे को गलत शिक्षा नहीं दी है, इसलिए परमेश्वर मेरे बच्चे को भी सही शिक्षा देगा। होगा, आप देख लीजिएगा, आपके सामने होगा। Praise the Lord. समय पर होता है, हमें उस समय का इंतजार करना है। हालेलुया। इस कोढ़ी ने क्या किया? यीशु के करीब आया, खुद को दंडवत किया और फिर मांगा। आमीन। और जब इसने मांगा, अपना मुंह खोला, तो क्या बोलता है? यदि तू चाहे तो मुझे शुद्ध कर सकता है। Praise the Lord. उसने यीशु से मांगने से पहले क्या किया पता है आपको? अपने आप को समर्पित कर दिया और प्रभु को अपना बना लिया। तू मेरे तू मुझे शुद्ध कर या ना कर, मैं तेरा हूं। आमीन। कैसे मांग रहा है वो? तू चाहे तो मुझे शुद्ध कर सकता है, तू ना चाहे तो कोई बात नहीं। आमीन। और क्या शुद्ध शुद्धता किस बात की मांग रहा है वो? मन की। उसे शरीर नहीं चाहिए। जिसने यीशु को जान लिया उसको शरीर नहीं चाहिए। जिसने यीशु को अपना प्रभु मान लिया उसको शरीर का सुख नहीं चाहिए, उसको आत्मा का सुख चाहिए। अगर आप यीशु मसीह को मानते हैं, प्रभु मानते हैं, फिर भी शरीर के लिए आप भाग रहे हैं, तो आप यीशु को जानते ही नहीं है, यीशु को जानते ही नहीं है आप। ये सारी चीजें तेरे पीछे आएंगी। किसके लिए यीशु को छोड़ रहे हैं? अपनी नौकरी के लिए, अपने धंधे के लिए, किसके लिए? दो रोटी के लिए। उसने क्या कहा है कि इंसान रोटी से नहीं लेकिन परमेश्वर के वचनों मुख से निकले वचनों से जीवित रहेगा। उसने जो कहा है, आप रोटी के लिए कलीसिया नहीं आ रहे हैं, प्रभु को छोड़ रहे हैं।
हालेलुया। नहीं चाहिए मुझे ऐसी नौकरी। मैं अपने बच्चों को ऐसी रोटी नहीं खिलाऊंगा जो मुझे प्रभु से दूर कर दे। नहीं चाहिए, नहीं चाहिए। मैं तो बॉम्बे यहां पर नाला सोपारा में आया था, हमने फ्लैट लिया, लोन पे फ्लैट लिया था, लोन पे। और मैंने कहीं इनकम तो थी नहीं मेरे पास, तो मेरा जो इनकम टैक्स बहुत कम था। तो D H L D H D H L F है ना, डी एच एल एफ एक संस्था है, वहाँ से लोन लिया था मैंने। डी एल एफ ऐसे कुछ है, भूल गया मेरा। तो उन्होंने कहा कि साहब वहाँ का ऑफिसर आया, कहता आपका लोन तो नहीं हो सकता क्योंकि आप तो बहुत कम इनकम दिखाते हैं और आपको आठ दस लाख रुपए का लोन की ज़रूरत है, तो आपको लोन तो नहीं मिल सकता। अगर आप चाहें अपनी जो कॉपी है, अपना जो इनकम टैक्स है, अगर आप उसको बढ़ा लें, किसी को दस बारह पच्चीस हज़ार रुपये देकर आपका जो इनकम है वो हम कागज़ों में बढ़ा देंगे तो आपको लोन मिल जाएगा। मैंने कहा ब्रदर मैं प्रभु यीशु का बंदा हूँ और नाला सोपारा में आया हूँ उसकी सेवा के लिए। इसी कागज़ों पर अगर आप लोन दे सकते हैं तो दीजिए, नहीं तो आपकी मर्जी, मुझे लोन नहीं चाहिए। मेरा प्रभु चाहेगा तो मुझे ये एक हफ्ते के बाद वो आदमी आया कि सर हम आपको लोन देते हैं। नहीं, झूठ बोलना मुझे नहीं चाहिए, किराए पे रह लेंगे हम। मुझे परमेश्वर के स्वभाव को अपने अंदर से नहीं निकालना है। हां मुझे जरूरत है, लेकिन इसके लिए मैं समझौता नहीं करूंगा प्रभु से। Praise the Lord. और नहीं किया समझौता और हमको लोन दिया। हालेलुया। और परमेश्वर ने ऐसी कृपा की, जो लोन जो पंद्रह साल में पूरा होना था, परमेश्वर ने चमत्कार किया, एक साल में पूरा हो गया। एक साल में। आप लोग प्रभु को जानते नहीं हैं, आप प्रभु के करीब आना नहीं चाहते हैं, आप समर्पण करना नहीं चाहते। अरे वो देने में वो देने में महान है। वो कहता है ना, बहुतायत से देने वाला है हमारा प्रभु। आप क्या बात कर रहे हैं यार, क्या बात कर रहे हैं आप? आपको उसकी सेवा करनी नहीं आती, आपको उससे प्यार करना नहीं आता है।
क्यों मैं उसके लिए पागल हूं? क्योंकि मैं चख चुका हूं उसे, मैं चख चुका हूं वो कौन है। इसलिए अपने बेटे को कहता हूं, बेटा जो मैं तुझे दे रहा हूं ये खजाना है। हालेलुया। तेरी पचास हजार की नौकरी कुछ भी नहीं है इसके सामने। जिस दिन तूने यीशु को पा लिया, जिस दिन तूने यीशु को पा लिया, जिस दिन तू यीशु मसीह के अनुसार चलना लगा, जिस दिन तूने पूरे मन से समर्पित कर दिया अपने आप को, तू कहां से कहां पहुंचेगा। क्या बात कर रहे हो तुम, ये पचास हजार, जेबी मॉर्गन और ये मॉर्गन और वो मॉर्गन, अरे हट, ये सब हमारे पीछे आएंगे। हमको जरूरत नहीं है इनको, इनको हमारी जरूरत है, क्योंकि मेरे पास यीशु है। अपने अंदर यीशु को लेकर आइए, दुनिया आपके पीछे भागेगी। आप दुनिया के पीछे क्यों भाग रहे हैं? क्योंकि आपके अंदर यीशु नहीं है, आपके अंदर यीशु नहीं है। अपने अंदर यीशु को लेकर आइए। Praise the Lord, hallelujah. और जैसे उसने कहा कि मैं, हे प्रभु यदि तू चाहे तो मुझे शुद्ध कर सकता है, यीशु ने कहा, हाथ बढ़ाया और छुआ और उसे शुद्ध कर दिया। हालेलुया। क्यों छुआ? क्योंकि उस समय लोगों में ये था कि हम कोढ़ी को छू नहीं सकते थे। यीशु मसीह ने छूकर बताया कि कोढ़ अशुद्ध नहीं है, कोढ़ के व्यक्ति को आप छू भी सकते हैं और अपने समाज में बिठा भी सकते हैं। Praise the Lord. इसलिए आज जो कोढ़ है, आज जो कोढ़ी है वो घर में रहते हैं। ये परमेश्वर की कृपा है। Hallelujah, praise the Lord. दूसरा मैं जल्दी से बता दूं, सूबेदार, सूबेदार के बारे में बता दूं। सूबेदार ने जब देखा कि उसका चेला जो था वो लकवे के मरीज से लकवे के मरीज से बहुत ही दुखी था, दर्द से पीड़ित था, वो वो यीशु से मिला। वो अन्य जाति था। Hallelujah, praise the Lord. वो यहूदी नहीं था और वो यीशु से मिला और उसने कहा कि यीशु मसीह, मेरा चेला जो है वो लकवे का मारा हुआ है और तू अगर कह देगा, तू अगर चंगा कर देगा। यीशु मसीह ने कहा मैं आता हूं, मैं उसे चंगा करता हूं। उसने कहा नहीं, मैं इस काबिल नहीं हूं कि तू मेरे घर पे आ, तू सिर्फ कह दे। हालेलुया, तू सिर्फ कह दे। आमीन। क्या आपकी प्रार्थना है कि तू सिर्फ कह दे, तू सिर्फ कह दे। हालेलुया। सूबेदार ने कहा तू सिर्फ कह दे तो मेरा चेला जो है, मेरा जो सेवक है वो चंगा हो जाएगा। हालेलुया, आमीन। यहां पर एक प्रकाशन है मेरे भैया, तू सिर्फ कह दे, मेरा चेला सुने या ना सुने, मेरा चेला विश्वास करे ना करे, अगर तेरे मुख से निकला है तो वो चंगा होगा।
आमीन, प्रेज़ the Lord. तू सिर्फ कह दे, उसका कहना ही काफी है। उसके मुंह से निकला हुआ हर वचन काफी है। एक अंतिम वचन पढ़ेंगे, यशायाह पचपन का दस और ग्यारह, जल्दी से पढ़िएगा। यशायाह पचपन का दस और ग्यारह। परमेश्वर कौन है, उसके मुख उसके मुख से निकली हुई चीजें आपको क्या देती हैं, सोचिए। यशायाह पचपन दस और ग्यारह।
जिस प्रकार से वर्षा और हिम आकाश से गिरते हैं और तो ही लौट नहीं जाते, वरन भूमि पर पड़कर उपज उपजाते हैं, जिससे बोने वाले को बीज और खाने वाले को रोटी मिलती है।
हाँ हाँ ग्यारहवां, उसी प्रकार मेरे मुंह से निकलने वाला वचन होगा, वह व्यर्थ ठहरकर मेरे पास ना लौटेगा, वरन मेरी इच्छा पूरी करेगा और जिस काम के लिए मैंने उसे भेजा है उसे पूरा करके ही लौटेगा। यह है परमेश्वर का वादा, जो उसके मुख से निकला है वो होगा। इसलिए कभी अपने विश्वास को जाने मत दीजिए। परमेश्वर ने जो कहा है वो होगा। तेरा घराना उद्धार पाएगा, पाएगा। विश्वास कर, विश्वास कर, परमेश्वर तेरे साथ है। शैतान आज खेल खेल रहा है, कल खेल रहा है, कल खेल खेल रहा है, लेकिन कल नहीं, परसों नहीं, मेरा यीशु आएगा और मेरे घराने का उद्धार होगा। Praise the Lord. उसने कहा है, उसके मुख से निकला है, उसके मुख से निकला है। इसलिए मेरे भाई, मेरी बहन, कभी भी संदेह मत करिए, कभी भी शक मत लाइए। बस परमेश्वर के अनुसार चलिए, समर्पित करिए पूरे मन से, दंडवत करिए जैसे कोढ़ी ने किया था। और मैं विश्वास करता हूं आप अद्भुत आशीष पाएंगे। अपने आनंद को, अपनी शांति को जो आपके लिए आपको दी गई है उसे मत खोने दीजिए। हमारे हाथ में है हमारा आनंद, परमेश्वर के हाथ में नहीं, वो तो दे गया। हमारी शांति हमारे हाथ में है, यीशु दे गया। अब हमें कैसे उस शांति को में रहना है, उस उस आनंद में रहना, ये हमें देखना है। हमें परमेश्वर के अनुसार चलना है, परमेश्वर के अनुसार चलना है, ना किसी पर दोष लगाना है, ना न्याय करना है। परमेश्वर के अनुसार चलना है, प्रार्थना में अपने जीवन को बिताना है। Praise the Lord, hallelujah. मैं विश्वास करता हूं आज का वचन आपको अच्छा लगा होगा। विश्वास करता हूं लगा है आपको अच्छा वचन, आपका जीवन बदला है। हालेलुया। उसके पास आइए, अपने आप को समर्पित करिए, फिर मांगिए, फिर मांगिए। मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा। क्या लिखा हुआ है? सात का दो, सात का सात क्या लिखा हुआ? मत्ती सात का सात, मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा। क्या मांगना है? एक तरफ यीशु मसीह कहता है कि तुम क्या खाओगे, तुम क्या पहनोगे, तुम कहां रहोगे, इसकी चिंता मत करो। हालेलुया। तो किस चीज को मांगने के लिए कह रहा है वो? किस चीज को मांगने के लिए कह रहा है? कह रहा है ना कि रोटी की चिंता मत कर, कपड़े की चिंता मत कर, खाने की चिंता मत कर, पीने की चिंता मत कर, कह रहा है ना वो। तो क्या चीज मांगने के लिए कह रहा है? मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा। पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, उससे मांगिए सुबह शाम तक, सुबह से शाम उठिए, पवित्र आत्मा के परिपूर्णता दे मुझे। मेरे भाई, मैं आपको सच कह रहा हूं, अगर आपके अंदर पवित्र आत्मा है ना, तो ये फिजूल की बातें आपके अंदर नहीं आएंगी, फिजूल की बातें आपके अंदर नहीं आएंगी। अगर पवित्र आत्मा आपके अंदर है तो वो आपकी अगुवाई करेगा, वो आपको अगुवाई करेगा, वो आपको बुद्धि देगा, वो आपको समझ देगा, वो आपको सामर्थ देगा, वो आपको अभिषेक देगा। मांगिए तो पवित्र आत्मा मांगिए कि मुझे पवित्र आत्मा दो, पवित्र आत्मा दो परमेश्वर, मुझे पवित्र आत्मा दो। परमेश्वर देगा आपको, परमेश्वर देगा आपको पवित्र आत्मा। हालेलुया, आमीन, आमीन। मांगना है तो पवित्र आत्मा मांगिए, मत मांगिए रोटी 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 रोजी रोटी रोटी मकान नहीं मांगिए, नहीं कपड़े मांगिए, पवित्र आत्मा मांगिए। मैं विश्वास करता हूं आज का वचन आपको अच्छा लगा है। आज का वचन आपका जीवन बदलने वाला वचन है। विश्वास के संग सुनिए और दूसरों को शेयर करिए। मेरे भाई, ये वचन आपके लिए है और अगर आप दूसरों को शेयर करेंगे प्रतिफल आपको मिलेगा। आमीन, हालेलुया, हालेलुया। धन्यवाद देते हैं प्रभु, आपको आशीष, आपका आशीष इन सब पर उतरे, आपका अभिषेक इन सब पर उतरे, यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं। आमीन, आमीन, आमीन। God bless you. बोलिए यीशु मसीह की, यीशु मसीह की, यीशु मसीह की। Praise the Lord, hallelujah. प्रार्थना में रहिए और एक दूसरे को प्रोत्साहित करिए। God bless you, God bless you.